नमस्ते टेरिस कीचन में आपका स्वागत है। आज हम इंस्टेट खोआ बनाएंगे। चलिए बनाना सुरू करते हैं। इंस्टेट खोआ बनाने के लिए मैंने यहां एबरेडे कप एक कप मिल्क पॉडर, हाग कप मिल्क और दो चम्मज घी लीए। चलिए इसे बनाना सुरू करते हैं। अब उन फ्राइपेन में मिल्क पॉडर, घी और थोड़ा थोड़ा मिल्क डालके इसे मिक्स करें। अब यह अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे मीडियम आज पर लगातार चलाते हुए पाच मिनट तक पकाएंगे। हमारा इंस्टेट खोआ बिल्कुल तयार है। हमारा इंस्टेट अब हमारा